तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी में हमसे क्या पूछा गया है। An object is placed 15 centimetre from a converging mirror, a diverging mirror of radius of curvature 20 centimetre. Calculate the image position and magnification in each case. तो पहला जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो कितनी दूरी पे रखा गया है, 15 सेंटीमीटर पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कन्वर्जिंग मिरर की बात कर लेता हूँ। कन्वर्जिंग मिरर हमारे यहाँ पे कौन सा होता है, कॉनकेव मिरर होता है। तो यहाँ पे मैं सिंपल लिख देता हूँ कॉनकेव मिरर। और यू हमारे यहाँ पे क्या होगा, माइनस का 15 सेंटीमीटर होगा, क्योंकि जो हमारा ऑब्जेक्ट होता है वो यहाँ पे क्या होता है, left side of the mirror होता है, इसलिए हम यहाँ पे नेगेटिव साइन लेके चलते हैं। और जो रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है वो हमें यहाँ पे कितना दे रखा है, 20 सेंटीमीटर दे रखा है। इसका मतलब यहाँ पे फोकल लेंथ निकाल सकते हैं। तो आर इक्वल टू यहाँ पे क्या होता है, टू एफ होता है, एंड एफ इक्वल टू यहाँ पे क्या होगा, आर अपॉन टू। आर हमें यहाँ पे कितना रखा है, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू, यहाँ पे कितना आ जाएगा, नेगेटिव का टेन सेंटीमीटर। कितना आएगा हमारे यहाँ पे नेगेटिव का, माइनस का हम यहाँ पे इसलिए लेंगे क्योंकि जो हमारा फोकल लेंथ है वो हमारा जो कॉनकेव मिरर में बनता है लेफ्ट साइड बनता है, इसलिए हम यहाँ पे क्या लेंगे, फोकल लेंथ नेगेटिव लेंगे। अब हमें यहाँ पे क्या बताना है, इमेज की पोजीशन बतानी है और magnification बताना है। तो इमेज की पोजीशन के लिए मैं यहाँ पे मिरर फॉर्मूला यूज़ करूँगा और जो इमेज डिस्टेंस है उसको हम यहाँ पे वी से डिनोट करते हैं। तो करते हैं यहाँ पे सॉल्व, यहाँ पे लिख लेता हूँ यूजिंग मिरर फॉर्मूला। तो मिरर फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, one upon V plus one upon U equal to one upon F. V image distance हो गई, U object distance and F हमारे यहाँ पे फोकल लेंथ। तो वन अपॉन वी, और जो हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो नेगेटिव में है तो माइनस का one upon fifteen equal to focal length भी हमारे यहाँ पे नेगेटिव में तो माइनस का one upon ten. Further solve करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, वन अपॉन वी नेगेटिव का one upon fifteen right side जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा एंड ये हमारा नेगेटिव का नेगेटिव ही रहेगा। One upon V equal to LCM हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे थर्टी आ जाएगा, फिफ्टीन टू जा थर्टी एंड यहाँ पे थ्री, तो one upon V equal to minus का one upon thirty and V equal to यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस का थर्टी सेंटीमीटर। नेगेटिव हमारे यहाँ पे इसलिए आया क्योंकि जो हमारी इमेज बन रही है वो हमारे यहाँ पे क्या बन रही है, मिरर के सामने बन रही है, या बोल सकते हो left side of the mirror बन रही है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जो हमारी इमेज बन रही है वो यहाँ पे क्या बन रही है, front of the mirror, front of the mirror बन रही है, इसलिए हमारे यहाँ पे क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। और हमें यहाँ पे क्या बताना था, magnification भी बताना था। तो इमेज की पोजीशन हमने यहाँ पे बता दी front of the mirror thirty centimetre, और magnification हमें यहाँ पे बताना है। तो magnification का जो हमारे यहाँ पे फॉर्मूला होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, एम इक्वल टू माइनस का वी अपॉन यू. तो माइनस का वी हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस का थर्टी होगा, क्योंकि माइनस का वी इक्वल टू माइनस का थर्टी अगर मैं कंपेयर करूँगा तो ये हमारा पॉजिटिव हो जाएगा थर्टी। और जो हमारे यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो हमारे यहाँ पे नेगेटिव है, तो नेगेटिव का यहाँ पे कितना हो जाएगा, फिफ्टीन। तो डिवाइड करने पे कितना आएगा हमारे यहाँ पे, माइनस का टू। तो magnification हमारे यहाँ पे क्या आ गया, पहले वाले पार्ट के लिए माइनस का टू आ गया। अब मैं यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ सेकंड वाला पार्ट। तो बी पार्ट हमारे यहाँ पे डाइवर्जिंग मिरर है, तो ऑब्वियसली हम यहाँ पे कौन सा मिरर लेंगे, कॉन्वेक्स मिरर लेंगे। कौन सा मिरर लेंगे, कॉन्वेक्स मिरर। अब हमें यहाँ पे सेम ही चीज़ निकालनी है। ऑब्जेक्ट की जो दूरी होगी वो हमारे यहाँ पे माइनस का 15 सेंटीमीटर होगी। ऑब्जेक्ट हम यहाँ पे दोनों पार्ट में ही नेगेटिव लेते हैं, बट जो हमारे यहाँ पे फोकल लेंथ होगा वो हमारे यहाँ पे पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव का 10 सेंटीमीटर। मिरर फॉर्मूला हम यहाँ पे लगा लेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, one upon V plus one upon U equal to one upon F. तो वी हमें यहाँ पे निकालना है एंड यू हमें यहाँ पे कितना रखा है, माइनस का one upon fifteen, focal length positive में वन अपॉन टेन, तो one upon V equal to यहाँ पे कितना हो जाएगा, वन अपॉन फिफ्टीन प्लस का वन अपॉन टेन। तो यहाँ पे हमारा एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम हमारे यहाँ पे थर्टी आएगा एंड यहाँ पे कितना हो जाएगा, फिफ्टीन टू जा थर्टी टू एंड टेन थ्री जा थर्टी। तो यहाँ पे हमारा जाएगा one upon V equal to five upon thirty, five one जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी। तो वी इक्वल टू यहाँ पे कितना आ जाएगा, प्लस का सिक्स सेंटीमीटर। इसका मतलब जो हमारी इमेज बन रही है वो हमारे यहाँ पे क्या बन रही है, बिहाइंड द मिरर बन रही है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ behind the mirror six centimetre, behind the mirror six centimetre की दूरी पर बनेगी। तो हमने यहाँ पे क्या करा, दोनों की इमेज पोजीशन निकाल ली है और पहले वाले का जो magnification आया था वो यहाँ पे माइनस टू आया था, सेकंड वाले का यहाँ पे देख लेते हैं। तो magnification यहाँ पे क्या होगा, माइनस का वी अपॉन यू. तो वी हमारे यहाँ पे क्या है, माइनस का सिक्स हो जाएगा एंड यू हमारे यहाँ पे क्या था, माइनस का फिफ्टीन। तो अगर मैं यहाँ पे इसको सॉल्व करूँगा तो कितना होगा, नेगेटिव नेगेटिव यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएंगे एंड थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अगर यहाँ पे टू अपॉन फाइव है, इसका मतलब अगर मैं इसको यहाँ पे सॉल्व करूँगा तो कितना होगा, टू को अगर मैं फाइव से डिवाइड करता हूँ तो zero point zero and five four जा ट्वेंटी, तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर। तो magnification हमारे यहाँ पे क्या आएगा, प्लस का जीरो पॉइंट फोर आएगा। तो होप आपको ये वाला आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।